नमस्कार आज मैं आपको बैग बनाने का एक बहुत आसान तरीका बताऊंगी इस तरीके से अगर आपको थोड़ी सी भी सलाई आती है तो आप आसानी से घर परी अपने लिए बैग त्यार कर सकते हैं और इसके लिए आपको बजार से कोई भी समान लानी की जरुद नहीं है आप घर में रखे वे पुराने कुर्ते के कपड़ा या सून का बचावा कपड़ा या फि कोई पुरानी बैट शीट या कटन के कपड़े का यूज करके ये बैग आसानी से घर परी सिल सकते हैं तो चलिए बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले मैंने ये दो कपड़े के पी और विर्द है इनकी 17 इंच और ये चारो कपड़े सेम इसी मेजिरमेंट के हैं दो लाइनिंग की कपड़े और दो बैक की कपड़े अब हम ये एक लाइनिंग का कपड़ा लेंगे इस तरह से लंबाई की साइट से से ऐसे फोल्ड करेंगे सेंटर से फोल्ड करेंगे बैक की लंबाई लेंगे सबसे पहले तो हम 11 इंच पर निसान लगाएंगे ये हमारी बैक की लैंद है इस तरह से अब ये बंद वाली हिस्से से हम 2 इंच पर निसान लगाएंगे और यहाँ से फिर हम 2 इंच पर निसान लगाएंगे और यहां से एक इंच भी निशान लगाएंगे और इस लाइन को इस लाइन से मिला देंगे यह हमारी स्ट्रैप है और यह हमारा बैग है अब इस लाइन को जो हमने दो इंच यहां से दो इंच पर खीची देंगे यह dot लगा है यहां से बिदी लगा लेंगे और इसको एक लाइन खीट लिए आप यहां से हम प्रेड़ हाफ इंच पे निशान लगा दीनगे हैं से यहां पे 2 इंच पे और इसे इसतरी से मिला देंगे अब यहां से हम इस corner से यहां तक गोलाई दीदेंगे यह बंद वाला हिस्सा है हमारा यहां से यहां तक गुलाई लगा लेंगे से भी देखें हमारे स्ट्रैप हो गई हमारा बैग हो गया अब यहां से हमें खुले वाले हिस्से से का दोइंच मेरे निसान लगाएंगे है और यहां से भी दो इंच मेरे निसान लगाएंगे इसे बॉस्स पना लेगे इससे इस मिनकुकंख को ऑप कुछ से बढ़ा कर लेंगे कर की देखें यह हमारे बैग की सेफ कट गई है जैसे यह कट आया है इसे दो नों का ऱैया इन द दोनों कपड़ को एक कोपरेंगर रख्ते वे एक सिलाई यहां पे लगा लेंगे और एक सिलाई यहां पे लगा लेंगे उसैसा पकड़ा offices j लगा देंगे दोनों इसलाई को मिलाते वे एक सिलाई यहां पर लगा देंगे और इसी तरह एक सिलाई यहां पर लगा लेंगे देखिए हमने सिलाई लगा लिए एक सिलाई हापे और इसलाई यहां पर लगा लिए हमने जैसे हमने हापे सिलाई लगाई थी इसी तरह सेम हमन अब देखिए निचो,कपड़े एकको पर एक अच्छी तरह बिचा लिए देखिए दो कपड़े एकको पर एक रखे जैसे इस पी सलाइव में पहले इंग पे सलाइ कर लेंगे दोनों साइड साइडे गोलिगे। पढ़ आपर गए है का इसी तरह से तरह में ले तो पीस कट ट्लिए है अब धे शीकिर कपड़े में से मैं इनने का मेजरेमेंट रॉमस्पर और 3 and 1.5 इंजीन की चोड़ाई है, अब हम इने सेंटर से, लंबाई वाली सैट से इस तरह से फोल्ड करेंगे, अब यहां से हम 1 इंच भी निसान लगाएंगे, बंद वाली सैट से 1 इंच भी निसान लगाएंगे, इस तरह से, और यहां से 2 इंच भी, अब इस निसान को इस निसान से मिला देंगे इस तरह है, और इस निसान को यहां तक मिला देंगे, अब इसे कट कर लेंगे, अब हम इसे यह उपर आले से खुला रखेंगे, और यहां से एक सिलाय इस तरह से लगाते यहां तक ले जाएंगे, देखेंगे, अब हमने दोनों पीसिस पर इस तरह सिलाय लगा लिया, और हम इसे सीधा कर लेंगे, इस तरह से, देखेंगे, हमने इसे सीधा कर लिया, और हम इसके किनारे किनारे एक सिलाय लगा लेंगे, इस तरह से, किनारे किनारे पर यहां से यहां तक यहां तक एक सिलाय लगा पुर कर दोद एक खतक तक जोड़ार्द सेंटर जाजते हैं कर दो एकी subscribe को में चौनलू कर लिए हैं आप चौनल से को स्वी और हम टो सेंटर को में जोड़े पर इसके स्वी मत सब्सक्राइइ जोड़ार्द लेंगे इसतरे इसे लाई से लगा है तरे से जोड़ दिया सेंटर में इस तरह ऐसे अब अब हम अपने लाइनिक कुपड़ा लेंगे और इसे उल्टा कर लेते हैं हम उल्टा कर लेंगे हम इसे ते यह हमने सीधा किया है यह उल्ट रख है और यह सीधा है कि अब है सीधे वाले हिस्टे को goed इस सीधे वाले हिससे मिला लेंगे इस तरह से कि इस तरह हमें इनको मिला लिया आपस में इस तरह से दिए हैं origin जगा पर दूर おred देंगे न है जलेंगे अब हुमें यहां से यहां से इस तरह दोनों को आपस में जोड़ते हें इस तरह से एक सिलाई यहां से गुलाई में यहां तक लगानी है है यहां में घुमाते वे यहां तक लगानी है दूनों हिस्सों को जोडते वापस में और सेम इसमें अजिस और यहां से यहां तक देखे इस तरह से हमने चार तरफ हलाए लगा लेगे इसले यहां से कट लगा लेंगए को आद जीजे हमने सारे तरफ कट लगा लेँ हलका तो कि नीचे की साइट से आप करीब 4 इंच हम इसे खोड लेंगे शेंटर से 4 इंच होल लेंगे शिलाई को में सेंढ़ कर लिए आप हम से सीदा कर लेंगे उसे हमने सीदा कर लिया रेत पूरा इस तरह अब हम जो हमारे खुला हिस्सा है जो हमने हैं से खुला था इसे ऊपर से एक सिलाई से बंद कर देंगे हमने लाइनिंग में से इतना हिस्सा खुला था इसे हमने सिलाई से बंद कर दिया है और हम लाइनिंग को इसके अंदर डाल देंगे इस तरह से बैठ के लाइनिंग इसक आप से जोड देंगे। इन दोनों स्टिप को आपस में। एस तरह से जोडोयाय से फिस हम ने दून वे जोड़ दिया। अब तरह से यलोवल लेंगे। इस तरह से एक सिलाय लगाकर इने भी जोड देंगे। इसे भी हमने यहाप इसलाई लगा लिए दोनों वापस में जोड़ दिया अब इस तरह से हमारी एक स्ट्रिप जोड़ गई है इस तरह हम यहां से अंद्र की तरह मोड़ेंगे इस तरह से जो हमारा खुला हिस्सा है यहां से किनारे की सिलाई लगाते हैं पूरे यहां से घेरे में एक किनारे की सिलाई लगा लेंगे पूरे घेरे में इनमें सब में इसे अंदर की तरह मोड़ते हैं पूरे में किनारे किनारे की सिलाई लगा लेंगे और इसके एक चाल तरह हमने किनारे किनारे पर सिलाह लगा लिए इस तरह से और यहाँ पर मैंने इसे यह बंद करने के लिए मैंगनेट बटन लगाया है आप चाहे तो यहाँ पर वेलपरो लगा सकते हैं तीज बटन लगा सकते हैं या कोई भी फैंसी बटन लगा सकते हैं, यहां पर बंद करने के लिए से, इस तरह से, मैंने मैंगनेट बटन लगाया है, और हमारा बैक बिल्कुल रेडी है, और यह बहुत ही आसान तरीका है बैक बनाने का, आप इस एक बार जूँ ट्राइ कीजिए, और फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आए, तो प्लीज लाइक कीजिए, सेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, और अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हैं, तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए